हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में रेलवे के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो रेलवे के एग्जाम में पूछे गए हैं उनका हम अध्ययन करने वाले हैं। दोस्तों, आज हम प्रकाश से संबंधित प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। इस वीडियो का pdf लेने के लिए मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन अवश्य करें। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं लाइट से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण नहीं है? तो कौन है दोस्तों जो प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण नहीं है? वह है अस्त होते हुए सूर्य का रंग लाल होना, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मानव आंख का हिस्सा नहीं है? तो कौन नहीं है? यह कर्णावर्त, जो मानव आंख का एक हिस्सा नहीं है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा रंग दो प्राथमिक रंगों के संयोजन से निर्मित नहीं हुआ है? तो यह है नीला, जो दो रंगों के संयोजन से निर्मित नहीं है। अगला प्रश्न, प्रकाश वर्ष डैश की इकाई है। तो प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है दोस्तों? यह दूरी की इकाई है। अगला प्रश्न, आकाश का नीला रंग निम्न में से किसके कारण होता है? तो आकाश का नीला रंग प्रकाश का परिकिरण के कारण होता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, दंत चिकित्सकों द्वारा रोगियों के दांतों के बड़े प्रतिबिंब देखने के लिए किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो इसमें अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, डायस एक उपकरण है जिसके द्वारा एक ही वस्तु की दो अलग-अलग तस्वीरों को एक साथ देखा जा सकता है। तो उस उपकरण का नाम क्या है दोस्तों? इसका नाम है स्टीरियोस्कोप, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, प्रकाश के सात घटक रंगों में परिकिरण की घटना की खोज सोलह सौ छियासठ में डायस के द्वारा की गई थी। तो यह किसके द्वारा की गई है? आइजक न्यूटन के द्वारा किया गया है, ऑप्शन सी।
अगला प्रश्न, यदि किसी लेंस की फोकस दूरी 25 सेंटीमीटर है तो उस लेंस की क्षमता कितनी होगी? तो उस लेंस की क्षमता चार डायोप्टर होगी। अगला प्रश्न, दोस्तों इस वीडियो का pdf लेने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन अवश्य किए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि किसी व्यक्ति को दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है तो उसे कौन सा दृष्टि दोष है और इसे कैसे सही किया जा सकता है? तो इसे कैसे सही कर सकते हैं दोस्तों? इसे निकट दृष्टि दोष अवतल लेंस का उपयोग करके कर सकते हैं, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, जब डैश वस्तुएं प्रकाश के मार्ग में आती हैं तो छाया बनती है। तो क्या होगा दोस्तों इसका आंसर? इसका आंसर अपारदर्शी होगा, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, प्रकाश को प्रिज्म से गुजारकर स्पेक्ट्रम प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो पहले व्यक्ति आइजक न्यूटन थे, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, टॉर्च, सर्च लाइट और वाहन की हेडलाइटों में प्रकाश का शक्तिशाली समानांतर किरण पुंज उत्पन्न करने के लिए सामान्यतः किस प्रकार के दर्पणों का उपयोग किया जाता है? तो इसमें अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा भाग प्रकाश को मानव आंख में प्रवेश करने की सुविधा प्रदान करता है? तो यह सुविधा कॉर्निया प्रदान करता है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, दूरदृष्टि दोष को इनमें से किसका उपयोग करके ठीक किया जा सकता है? तो यह उत्तल लेंस का उपयोग करके ठीक किया जा सकता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, वाहनों में रियर व्यू विंग मिरर के रूप में किस प्रकार के दर्पणों का उपयोग किया जाता है? तो इसमें उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, सूर्य के वास्तव में क्षितिज के ऊपर से गुजरने और हमारे द्वारा पृथ्वी पर इसकी छवि देखे जाने में सक्षम होने के बीच का समयांतर कितना है? तो बीच का समय कितना है दोस्तों? यह दो मिनट का है, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न, हाइपरमेट्रोपिया या दूर दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के लिए निकट दृष्टि बिंदु समांतर निकट दृष्टि बिंदु से डैश अधिक दूर स्थित होता है। तो यह कितने दूर स्थित होता है दोस्तों? यह 25 सेंटीमीटर दूर स्थित होता है। अगला प्रश्न, ऐसे पदार्थ जिनके आर पार वस्तुओं को देखा जा सकता है किंतु स्पष्ट रूप से नहीं देखा जा सकता है, उन्हें डैश पदार्थ कहते हैं। तो उन्हें कौन सा पदार्थ कहते हैं दोस्तों? उन्हें अल्पपारदर्शी पदार्थ कहते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा वस्तुओं से बड़ा आभासी प्रतिबिंब निर्मित कर सकता है? तो आभासी प्रतिबिंब अवतल दर्पण द्वारा निर्मित कर सकता है। अगला प्रश्न, ऑस्ट्रेलिया विश्व भर के उन देशों में से एक है जहां त्वचा कैंसर के मामले और उससे होने वाली मृत्यु दर विश्व में सर्वाधिक है। यह मुख्य रूप से यूवी किरणों अर्थात अल्ट्रावायलेट के संपर्क में आने के कारण होता है। इसके लिए इनमें से कौन सी यूवी किरणें जिम्मेदार है? यूवी किरण को पराबैंगनी किरण के नाम से जानते हैं। तो यह कौन सी जिम्मेदार है दोस्तों? यह यूवी बी जिम्मेदार है, पराबैंगनी बी किरण जिम्मेदार है। अगला प्रश्न, प्रकाश डैश में संचारित होता है? यह सीधी रेखा में संचारित होता है। अगला प्रश्न, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के लिए कौन सा लेंस उपयुक्त है? इसके लिए अवतल लेंस का उपयुक्त है। अगला प्रश्न, इंद्रधनुष एक प्राकृतिक परिघटना है जो डैश को दर्शाती है। तो यह प्रकाश के वर्ण विक्षेपण को दर्शाती है। अगला प्रश्न, सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो कितना समय लगता है दोस्तों? आठ मिनट बीस सेकेंड का समय लगता है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, दाढ़ी बनाने के प्रयोजनार्थ किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो इसमें अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लेंस के सूत्र को दर्शाता है? तो लेंस के सूत्र को वन बट्टा V minus one by U is equal to one by F होता है। अगला प्रश्न, प्रकाश आंख में डैश से प्रवेश करता है। तो यह किससे प्रवेश करता है दोस्तों? बताइए दोस्तों, जल्दी इसका आंसर बताइए।
यह कॉर्निया से प्रवेश करता है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा प्रकाश के परिकिरण का एक उदाहरण है? तो यह आकाश का नीला रंग, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निकट दृष्टि दोष को डैश भी कहा जाता है, उसे मायोपिया कहा जाता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्न में से किस प्रकार का प्रकाश टेलीविजन रिमोट में उस उपकरण को संकेत देता है जिसे वह नियंत्रित करता है? तो वह कौन है? अवरक्त किरण, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, एक लेंस जिसकी पावर टू डायोप्टर है की फोकस दूरी डैश होगी, तो उसकी फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर की होगी। अगला प्रश्न, n इक्वल टू थ्री से n इक्वल टू टू स्तर में किसी इलेक्ट्रॉन के परिवर्तन से डैश लाइन उभरती है, तो इसमें दृश्य स्पेक्ट्रम की लाइन उभरती है। अगला प्रश्न, उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब हमेशा डैश होता है, तो यह आभासी, सीधा और छोटा होता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, गोलाकार दर्पण जिसकी परावर्तक सतह बाहर की ओर उभरी हुई होती है तो वह क्या कहलाती है? वह उत्तल दर्पण कहलाती है। अगला प्रश्न, एक उत्तल लेंस की फोकस लंबाई 25 सेंटीमीटर है तो उसके क्षमता की गणना करें तो उसकी क्षमता चार डायोप्टर होगी। अगला प्रश्न, पृथ्वी की समतल सतह पर पहुंचने वाली वैश्विक विकिरण डैश द्वारा स्पष्ट की जाती है, तो यह प्रति घंटा बीम रेडिएशन प्लस प्रति घंटा डिफ्यूज रेडिएशन पर स्पष्ट की जाती है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, इनमें से असंगत विकल्प का चयन करें, तो असंगत कौन है? पाक्षिक अक्ष, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, अवतल दर्पण की फोकसी लंबाई डैश होती है, तो इसकी फोकसी लंबाई ऋणात्मक होती है। अगला प्रश्न, उत्तल दर्पण की फोकसी लंबाई डैश होती है, तो उत्तल दर्पण की फोकसी लंबाई धनात्मक होती है। अगला प्रश्न, यदि एक गोलाकार दर्पण की वक्रता त्रिज्या 10 सेंटीमीटर हो तो दर्पण की फोकस दूरी क्या होगी? तो दर्पण की फोकस दूरी 5 सेंटीमीटर की होगी।
अगला प्रश्न, जब किसी वस्तु को वक्रता और एफ के बीच रखा जाता है तो अवतल दर्पण में आकृति कहाँ बनेगी? तो अवतल दर्पण में आकृति सी के बाद बनेगी। अगला प्रश्न, वक्रता के केंद्र से गुजरने वाली रेखा और घुमावदार सतह के ध्रुव को कहा जाता है, तो उस ध्रुव को क्या कहते हैं? मुख्य धुरी कहते हैं, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, परावर्ती किरणों के वास्तविक प्रतिच्छेदन द्वारा निर्मित प्रतिबिंब डैश होता है, जिसमें निर्मित प्रतिबिंब वास्तविक होता है। अगला प्रश्न, दर्पण समीकरण के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? इसका सही कथन क्या है? सभी दूरियों को ध्रुव से मापा जाना चाहिए, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, अभिसरण का बिंदु वह बिंदु जिससे लेंस में किरणें उत्पन्न होती प्रतीक होती है उसे क्या कहते हैं? उसे मुख्य अक्ष कहते हैं, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, उत्तल लेंस की फोकसी लंबाई डैश होती है, तो उत्तल लेंस की फोकसी लंबाई क्या होती है दो, दोस्तों? तो इसकी फोकसी लंबाई धनात्मक होती है। अभिसरण का वह बिंदु जिससे लेंस की किरणें उत्पन्न प्रतीक होती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे फोकस कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? फोकस कहते हैं, मुख्य अक्ष नहीं होगा। अगला प्रश्न, लेंस में नाभिकीय बिंदु अथवा फोकल पॉइंट और दृष्टि केंद्र या ऑप्टिकल सेंटर के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो इस बीच की दूरी को दोस्तों हम फोकल लेंथ या नाभिकीय लंबाई कहते हैं, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, परिच्छेद समतल से यदि एक वस्तु को क्षैतिज समतल से समानांतर तथा ऊर्ध्वाधर समतल से लंबवत काटा जाए तो वस्तु का परिच्छेद दृश्य कहाँ प्राप्त होगा? तो यह शीर्ष दृश्य पर प्राप्त होगा। अगला प्रश्न, सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य दीर्घवृत्ताकार दिखने का कारण है? तो दीर्घवृत्ताकार दिखने का कारण क्या है दोस्तों? तो इसका कारण है अपवर्तन, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, काली पिंड में सभी विकिरणें डैश हो जाती है, तो सभी शोषित हो जाती है। अगला प्रश्न, व्यक्तिकरण मापी का उपयोग डैश के मापन के लिए होता है, तो यह अति सूक्ष्म विस्थापनों और पृष्ठीय अनियमितताओं का मापन है, ऑप्शन सी।
अगला प्रश्न, समानतः मृग तृष्णा डैश में होता है, तो यह किसमें होता है? रेगिस्तानों में होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सही कथन की पहचान करें। तो इसमें दिए गए कथन में से सभी कथन सत्य हैं, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, त्रियामी अंतरिक्ष में कितनी रेखाएं होती है या खींची जा सकती है जो एक दूसरे के अभिलंब पर है? तो कितनी रेखाएं दोस्तों? तीन रेखाएं हैं। अगला प्रश्न, आवर्धक शीशा होता है, तो आवर्धक शीशा उत्तल लेंस का होता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, यदि किसी बीम की गति को रोका जाए तथा इसे गर्म किया जाए तो यह डायस प्रतिबल का विकास करेगा, तो यह संपीड़न का विकास करेगा। अगला प्रश्न, एक उत्तल लेंस एक अवतल लेंस के संपर्क में रखा गया है, उनकी फोकस दूरियों का अनुपात दो बटा तीन है, तो उनकी संयुक्त फोकस दूरी तीस सेंटीमीटर है, उनकी अलग अलग फोकस दूरियां क्या है? तो उनकी अलग अलग फोकस दूरियां माइनस पंद्रह और दस है। एक सरल सूक्ष्मदर्शी के उत्तल लेंस की फोकस दूरी पाँच सेंटीमीटर है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी के लिए उनकी आवर्धित क्षमता होगी, उनकी आवर्धित क्षमता कितनी होगी? तो उनकी आवर्धित क्षमता छः होगी। अगला प्रश्न, कोई तारा पृथ्वी से दूर जा रहा है, पृथ्वी पर बैठा निरीक्षक तारे से प्राप्त प्रकाश के संबंध में क्या अनुभव करेगा? तो यह तरंगदैर्ध्य में वृद्धि का अनुभव करेगा। अगला प्रश्न, विच्छेदित प्रिज्म के इस फोल्ड आउट के लिए सामान्यतः उपयोग में लाए जाने वाला शब्द क्या है? तो लाए जाने वाला शब्द क्या है दोस्तों बताइएगा? यह प्रिज्मीकरण है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, मानव नेत्र के किस भाग का उपयोग प्रत्यारोपण के लिए किया जाता है? तो प्रत्यारोपण के लिए किसका उपयोग करते हैं दोस्तों बताइएगा? तो प्रत्यारोपण के लिए दोस्तों कॉर्निया का उपयोग किया जाता है।
अगला प्रश्न, एक किरण समतल दर्पण पर पड़ती है, जैसे ही आपतन कोण में वृद्धि होती है तो आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच का कोण मान अतः पहुंचता है। तो बीच के कोण का मान कितना होता है दोस्तों? इसका मान 180 डिग्री होता है। अगला प्रश्न, ग्रहण होता है क्योंकि प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, आंतरिक केंद्र बिंदु वाले टेलीस्कोप में जो लेंस उपयोग किया जाता है होता है तो वह कैसा होता है? अवतल होता है। अगला प्रश्न, प्रकाश की एक किरण पुंज एक आयताकार शीशे के फ्लक्स फलक की सतह पर गिरती है। यदि किरण पुंज का वेग शीशे में प्रवेश करने से पहले तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड है तो शीशे में प्रवेश करने के बाद उसका वेग होगा, तो उसका वेग क्या होगा दोस्तों? तो उसका वेग 1.97 गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होगा। अगला प्रश्न, एक वस्तु का रंग वह रंग है जो यह परावर्तित करती है, तो एक लाल जूता डायस नीचे दिए कथनों को गलत कथन का चुनाव करें। तो गलत कथन की चुनाव करना है दोस्तों, बताइएगा। लाल है हरे प्रकाश में जब कोई भी लाल प्रकाश ना हो, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, काली वस्तुओं में सभी विकिरण है, तो काली वस्तुओं में सभी विकिरण अवशोषित हैं। एक वस्तु अवतल दर्पण की वक्रता के केंद्र और फोकस के बीच रखी गई है। इस स्थिति में जिस तरह का प्रतिबिंब बनता है उसका वर्णन निम्नलिखित कथनों में से कौन सा है? तो इसका वर्णन वास्तविक उल्टा और वस्तु से बड़े आकार का है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, एक वस्तु एक पतले उत्तल लेंस की फोकस दूरी से कम दूरी पर स्थित है। इस तरह बनने वाले वस्तु के प्रतिबिंब के लिए निम्नलिखित विकर्णों में से कौन सा सर्वश्रेष्ठ होगा? तो सर्वश्रेष्ठ सीधा आभासी और आकार में बड़ा होगा, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, एक पूर्ण काला पदार्थ होता है, तो ये काला पूर्ण पदार्थ सभी तरंगदैर्ध्य में सभी दीप्तिमान ऊर्जा को अवशोषित कर लेता है, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न, पानी में रंग निर्धारण के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे कहा जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? आभामापी कहते हैं, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, एक उत्तल लेंस फोकस दूरी एक के द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के समान है, तो वस्तु को किस दूरी पर रखा गया है? तो वस्तु को किस दूरी पर रखा गया है दोस्तों? यह टू एफ पर रखा गया है। अगला प्रश्न, अपने पास को एक समतल शीशे में दिखने वाले आपकी अपनी छवि के विषय में क्या सत्य नहीं है? इसमें क्या सत्य नहीं है? चेहरा, हाथ और पैर दर्पण में उसी दिशा में है जिस दिशा में आपके हैं, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, आंखों के सिकुड़ने पर दूरदृष्टि वाली आंखों से केवल क्या देखा जा सकता है? तो इसे निकृष्ट वस्तुएं जिसे उत्तल लेंस द्वारा संशोधित किया जाता है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, एक प्रिज्म बीम में होती है एक समान क्रॉस सेक्शन, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, प्रकाश की एक किरण हवा से एक शीशे को फलक में प्रवेश करती है तो निम्नलिखित कथनों में से कौन सा इसकी गति के बारे में सही है? जब यह ब्लॉक से निकलती है तो क्या हुआ दोस्तों? गति वही करती है जो शीशे की फलक में प्रवेश करने से पहले थी, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, माध्यम का तापमान बढ़ाने पर प्रकाश का वेग बढ़ता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, प्रकाश की एक किरण वायु में एक कांच के स्लैब पर पड़ती है, इसका कुछ भाग परावर्तित और कुछ भाग अपवर्तित होता है। यदि आई, आर और एस इसके आपतन कोण, परावर्तन कोण और अपवर्तन कोण हो तो इनमें से कौन सा सही है? तो इसमें कौन सा कथन सत्य है दोस्तों? I equal to are और एस से बड़ा आई होता है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, उत्तल लेंस की फोकस दूरी क्या होती है? तो इसकी फोकस दूरी लाल प्रकाश की अपेक्षा नीले प्रकाश के लिए कम है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर एक अवतल दर्पण पर पड़ती है तो परावर्तन के पश्चात वे मिलती है, तो परावर्तन के पश्चात फोकस पर मिलती है, ऑप्शन सी।
अगला प्रश्न, एक वस्तु की छवि एक समतल दर्पण में देखी जाती है तो यह छवि आभासी और सीधी होती है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, अगर किसी वस्तु को किसी अवतल दर्पण की गोलाई के केंद्र में रखा जाता है तो छवि की स्थिति होगी, तो उस छवि की स्थिति मुख्य फोकस और गोलाई के केंद्र के बीच होती है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, एक उत्तल दर्पण के सामने वस्तु रखी है तो छवि कैसी होगी? तो उसकी छवि आभासी होगी। अगला प्रश्न, रोगियों के पेट के अंदर की जांच के लिए डॉक्टर द्वारा उपयोग किए जाने वाले इंडोस्कोप इनमें से किस सिद्धांत पर काम करता है? तो यह प्रकाश के कुल परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। अगला प्रश्न, एक प्रकाशिकीय वर्ग में प्रथम आपतित किरण और अंतिम परावर्तित किरण के बीच का कोण इनमें से कितना होता है? तो इनमें से 90 डिग्री का होता है। अगला प्रश्न, एक वस्तु एक उत्तल दर्पण के सामने ऐसी दूरी पर रखी गई है जिसका मान उसकी फोकस दूरी के मान से कम है, इनमें से कौन सी बनी हुई छवि की सबसे अच्छी व्याख्या करता है? तो सबसे अच्छी व्याख्या आभासी, सीधी और आवर्धन एक से कम, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, टर्बिडीमीटर का कार्य सिद्धांत इस पर आधारित है, तो यह किस पर आधारित है? यह प्रकाश के परिकलन पर आधारित है। अगला प्रश्न, ग्लास एयर इंटरफेस की स्थिति में हो रहे कुल आंतरिक परावर्तन में प्रकाश का कोई अपवर्तन नहीं होता है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, एक ही फोकस दूरी एफ के दो समान पतले लेंस संपर्क में एक प्रकार रखे गए हैं कि उनके प्रकाशीय अक्ष एक साथ मिलते हैं, इनके संयोजन के फोकस की दूरी इनमें से कौन सी होगी? तो इनमें से एफ बाई टू होगी। अगला प्रश्न, वर्षा ऋतु के दौरान आकाश में बिजली पहले दिखाई देती है और तत्पश्चात गर्जना सुनाई देती है, क्योंकि क्योंकि प्रकाश की गति ध्वनि की गति से अधिक होती है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, एक मरकरी वेपर लैंप डैश प्रकाश देता है, तो यह कैसा प्रकाश देता है दोस्तों बताइएगा।
यह हरापन के लिए हुए नीला, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, स्ट्रीट लैंप के प्रकाश का गहरे और हल्के पैच प्रतीक होने का क्या कारण है? तो इसका कारण है विवर्तन, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, फोकस दूरी एफ के एक सुमित उत्तल लेंस को दो भिन्न तरीकों से दो ठीक ठीक समान भागों में विभाजित किया जाता है, पहले ऊर्ध्वाधर रेखा के साथ और दूसरी बार क्षैतिज रेखा के साथ। दोनों स्थानों पर विभाजन के बाद प्रत्येक भाग की फोकस दूरी क्या होगी? तो प्रत्येक भाग की फोकस दूरी टू एफ और एफ होगी, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस प्रकार के लेंस का उपयोग आंख के संकेंद्रित करने की दोष जिसे दृष्टिवैषम्य कहते हैं को ठीक करने के लिए होता है? तो ठीक करने के लिए क्या होता है? बेलनाकार लेंस, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, ऑब्जेक्ट ग्लास के प्रकाशीय केंद्र से क्रॉस हेयर्स के प्रतिच्छेदन को जोड़ने वाली रेखा और इसकी निरंतरता को इनमें से क्या कहा जाता है? तो इनमें से समांतरण रेखा कहते हैं, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, पूर्ण पैमाने विक्षेपण के लिए दो मीटर एक्स और वाई को 40 एम ए और 50 एम ए की आवश्यकता होती है, तब जब दिए हुए आंकड़ों में यह निर्धारित करना संभव नहीं होगा तब, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, आपके पास क्रमशः F1, F2, F3 और F4 फोकस दूरी के चार उत्तल लेंस ए, बी, सी और डी हैं। इस प्रकार है कि F2 से बड़ा F1 और F1 से बड़ा F4, F4 से बड़ा F3 किन दो लेंसों का उपयोग अधिकतम आवर्धक शक्ति की खगोलीय दूरबीन के निर्माण में करना चाहिए? तो किसका उपयोग करना चाहिए दोस्तों? सी और डी का, ऑप्शन सी। धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें।